इस विडियो की शुरुआत मैं एक सवाल के साथ करूँगी क्या आप एक मीनिंगफुल लाइफ जी रहे हैं? मीनिंगफुल मतलब अर्थपूर्ण एक अर्थपूर्ण जीवन क्या होता है? और हम कैसे ये जान सकते हैं कि हमारा जीवन सही माइनों में अर्थपूर्ण है? एक जीवन जब अर्थपूर्ण नहीं होता तो उस जीवन में किस तरह की समस्याएं आती हैं? और किस तरह हमारे विश्वास और आस्था की दोर कमजूर पढ़ने लग जाती है? इन्हीं सवालों के कुछ सटीक जवाब हम आज के विडियो में तलाशेंगे साथ ही हम बात करेंगे मौंक मोड की आखिर ये मौंक मोड क्या है? और कैसे ये हमारे जीवन को एक सही अर्थ प्रदान करता है? ये भी हम समझेंगे नमस्कार दोस्तों मौंक का मतलब होता है एक सन्यासी या साधू और मौंक मोड का मतलब होता है अपने जीवन को एक सही अर्थ देने के लिए मौंक मोड में स्विच करना मौंक मोड में स्विच करने का अर्थ ये नहीं कि हम सन्यासी बन जाएं बलकि एक संत या सन्यासी की तरह अनुशासन अपने व्यवहार में लाएं मौंक मोड का यही आधार है दोस्तों एक जीवन कब अर्थपुर्न होता है जब वो व्यक्ती जो उसे जी रहा है वो अपना मन पसंद काम कर रहा है या जो काम वो कर रहा है उसमें उसे खुशी मिल रही है या वो अपने लक्षे को पाने की तयारी कर रहा है या फिर अगर नहीं भी कर रहा है तो उसने ठान तो जरूर लिया है कि उसे अपना लक्षे किसी भी हालत में पा कर रहना है फिर चाहे उसे इसे पाने के लिए कितनी भी परिस्थिती से गुजरना पड़े मौंक मोड के अकॉर्डिंग अगर किसे इनसान के जिंदगी से परपज यानि उसका लक्षे, फोकस यानि उसके एकागरता और डिसिप्लिन यानि अनुशासन को निकाल दिया जाए तो अन्त में अगर उसकी जिंदगी में कुछ बचेगा, तो वो है सिर्फ दुख, एक मीनिंग्लेस लाइफ और बहुत सारा दर्थ जिस तरह बुद्ध ने अपने लक्षे को हासिल करने के लिए अपना अनुशासन, एकागरता और समरपन, सब कुछ नियोचावर कर दिया और वो तब तक नहीं रुके जब तक कि उन्हें उनके लक्षे की प्राप्ती नहीं हो गई फिर चाहे उन्हें अपना परिवार, प्रजा, राज्य और राजमहल तक सहित त्याग क्यों न करना पड़ा हो हमारी जिन्दगी को भी हम एक अर्थ तभी दे सकते हैं जब हम उसमें अपने तीन चीज़ों को ढूंट पाए और वो तीन चीज़े यही हैं हमारा परपज, हमारा फोकस और हमारा डिसिप्लिन क्योंकि इन तीनों चीज़ों से ही हम अपनी जिन्दगी का कंट्रोल अपने हाथ में ले सकते हैं लेकिन अगर इन तीन चीज़ों को निकाल दिया जाए तो हम अपनी life का control ठीक वैसे ही खो देते हैं जैसे एक driver अपनी गारी का control खो देता है एक बार जब जिन्दगी out of control हो जाती है तो आपके साथ घटने वाले घटनाओं पर भी आपका control नहीं रह जाता और फिर क्या होता है आप भी नहीं जान पाते कि आपके साथ अजीब सी परिस्थितियां क्यों घटित होने लगती है आप गलत आदतों में पढ़ जाते हैं लेकिन दुख के बाद तो ये है कि हमें इस बात का एहसास होने पर भी हम इन चीजों को रोक नहीं पाते हैं अपनी आखों के सामने अपने स्वास्थे को बिगरता देखते हैं लेकिन फिर भी हम चुप रहते हैं क्यों क्योंकि अब तक आपने अपनी लाइफ की वो तीन चीजें ढूंडी ही नहीं जिसके लिए आप बने हैं रुकिए दोस्तों हमारी जिन्दगी यहीं बस नहीं करेगी बलकि जब अपने सपनों को आप रेत की तरह अपनी हाथों से फिसलते हुए देखोगे तब हम पर हसेगी लेकिन फिर भी हम कुछ नहीं कर पाएंगे और सच तो ये है कि इस दुनिया के 90 प्रतीशत लोग अपनी जिन्दगी को इसी तरह जीते हैं जिसमें ना तो उनका कोई परपज होता है ना फोकस और ना ही डिसेप्लिन अजीब बात तो ये है कि इस बात का अंदाजा उन्हें तब होता है जब वो अपनी जिन्दगी के एक ऐसे पढ़ाव पर होते हैं जहां से अब वो कुछ नहीं कर सकते अब उन्हें ये एहसास होता है कि उनकी बरबादी का क्या कारण था दोस्तों आपको भी इस बात का एहसास जिन्दगी के ऐसे पढ़ाव पर ना हो जहां से आप परिस्थितियों को नियंतरित करने की क्षमता ही खो दें इसलिए कैसा होगा अगर हम आपको एक ऐसी राह दिखाएं जो आपको इन 90 प्रतीशत लोगों से अलग कर देगा ये राह आपको इस दुनिया के शोर शराबे से अलग कर देगा और आपकी जिन्दगी के सारे भटकाव या डिस्ट्रैक्शन्स को आपसे दूर कर देगा दोस्तों यही पर हमारी जिन्दगी का अर्थ जुड़ता है मौंक मोड से जी हाँ ये रास्ता है मौंक मोड का और जितना सरल ये बोलने में लगता है इस राह पर चलना उतना ही चुनौती पूर्ण है क्या आप मानते हैं कि आप में वो बात है वो जजबा है वो जुनून है जो आपको इस दुनिया के 90 प्रतीशत लोगों से अलग करता है अगर हाँ तो ही इस वीडियो को आगे देखिएगा चलिए अब जब आपने मौंक मोड के इस रास्ते पर चलने का फैसला कर ही लिया है तो याद रखिए इस रास्ते पर चलने के बाद आपके जिंदगी एक डिसिप्लिंड, फोकस्ड और पर्पसफुल बन जाएगी मौंक मोड के इस रास्ते का पहला कदम होता है आपके द्वारा एक टाइम सेट करना जैसे मान लीजिए साल 2030 खत्म होने में आज से ठीक चार महीने बाकी हैं तो आप चार महीने का समय ले सकते हैं या आप अपने अनुसार 28 दिन, 3 महीने, 6 महीने या एक साल का समय निरधार कर सकते हैं आखें बंद कीजिए और पूछी अपने आप से कि अपनी लाइफ के परपस को हासिल करने की जिद आप कब तक जारी रखेंगे आपनी जो समय सीमा निश्चित की है उसे कमेंट बॉक्स में लिखे ताकि मैं भी आपके इस फैसले की गवाह बन सकूँ अब बार के दुनिया, बुरियादते, टाइम वेस्टिंग, लोगों से और दुनिया भर के शोर शराबे और डिस्ट्रैक्शन से दूर हो जाने का फैसला कीजिए फैसला कीजिए कि इतने टाइम तक आप हर उस चीज से दूर हो जाएंगे जो आपको अपनी जिन्दगी के लक्षे और उद्देश्य से अलग गर रहा होगा दोस्त इंतजार कर लेंगे, दुनिया बाद में भे मिल लेगी, लेकिन ये वक्त जो अगर गुजर गया तो वापिस नहीं आएगा आप खुद डिसाइड कर लीजिए कि जो चीजें आपके ब्रेन में डोपामीन रिलीस करती हैं, आपको उन चीजों को फॉलो करना है या जो लाइफ में डिसिप्लिन क्रियेट करती हैं उनको मौंक मोड में आपके टाइम का हर एक सेकेंड सिर्फ और सिर्फ आपके शारिरिक, मानसिक और अध्यात्मिक स्वास्थी की बेहतरी में लगना चाहिए और बाकी किसी भी चीज़ के लिए नहीं अगर आप सोच रहे होंगे कि ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया सच कहूं तो हाँ ये बिलकुल बहुत ज्यादा है इन फैक्ट ये इतना मुश्किल है कि आप इसे बहुत लंबे समय तक फॉलो नहीं कर पाएंगे और करने की जरूरत भी नहीं है आपका डेडिकेशन तोड पूरी जिन्दगी आपको थोड़ी इस्तिमाल करना है सिर्फ तब तक जब तक आपके जीवन का उद्देश्य और लक्षय आपको नहीं मिल जाता बस तब तक आपका मौंक मोड 28 दिन का भी हो सकता है तीन महीने का भी और 6 महीने का भी और ज्यादा से ज्यादा एक साल का भी फिलाल मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आप इसे 28 दिन से शुरू करें वैसे तो यह आप पर निर्भर करता है कि आप इसे अपने गोल्स और टाइम के हिसाब से कब तक फॉलो करना चाहते हैं लेकिन आप अपने मौंक मोड का टेस्ट शुरुवाती 28 दिनों तक ट्रा जिस तरह एक मौंक हर विपरीत परिस्थिती में खुद को ढाल लिता है चाहे वो ठंडे से ठंडा या गर्म से गर्म मौसम हो या फिर घनी जंगल या रेगिस्तान एक मौंक का डडिकेशन उसे अपने लक्षे की ओर अग्रिसर रखता है आपको भी ठीक इसी तरह खुद क अपने मौंक मोड को अपने अकोर्डिंग डिजाइन करना होगा एक बार जब आप फाइनली खुद को इस मौंक मोड में फिट कर लेंगे तो आप इसके अमेजिंग रिजल्ट्स देखेंगे जिस लक्षे को पाने का सपना आप देखते हैं उस ड्रीम लाइफ को पाने के लिए आप खुद को कितना डिसिप्लिंड बना सकते हो ये फैसला पूरी तरह से आपका है अगर आपने अपनी लाइफ को चेंज करने का फैसला कर ही लिया है तो आपको बहुत ज्यादा स्पेसिफिक होकर सोचना होगा कि आप आखिर चेंज क्या करना चाहते हैं इस लाइफ लाइफ को छोड़ कर आप कैसी लाइफ चाहते हैं, आपकी ड्रीम लाइफ कैसी है, यानि जो भी आप चाहते हैं, अगर आप उसे पा लेते हैं, तो आपकी फीलिंग कैसी होगी, आप कैसा महसूस करेंगे, आपकी लाइफ कैसी हो चुकी होगी, ये सब आपको यहां realistically और practically भ लगते हैं, वैसे ही परिस्थितियां आपके इर्दगिर्द बनने लगती हैं, इसलिए अपनी ड्रीम लाइफ के एक normal दिन को imagine कीजिए, अब इस ड्रीम लाइफ की गहराई में जाकर एक paper पर उस दिन का पूरा schedule लिखिए, उस ड्रीम लाइफ में असल माइनों में आपका दिन कैसा होना चाहिए, आप कितने बजे सोकर उठ रहे हैं, आप क्या काम कर रहे हैं, कैसे लोगों से मिल रहे हैं, आपके bank account में कितना balance है, ये सब visualize कीजिए, आपकी health कैसी है, आप emotionally कैसा feel कर रहे हैं, ये mindset आपको disciplined और अपनी dream life के प्रती focused रहने में मदद करेगा, इसके स आप ही ये आपको जीतने के लिए भी motivate करेगा, दोस्तों इस imagination power की help से खुद को हमेशा motivated रखने के लिए एक बार आप ये भी जरूर सोचिएगा, कि अगर आप उस life में रहते हो, जैसे अभी आपकी चल रही है, तो आज से 5 साल बाद आपकी life कैसी होगी, अगर आप lazy हो, मे food खाते हो, workout नहीं करते, तो इससे imagine कीजिए कि आज से कुछ साल बाद आप कितने मोटे और unhealthy हो चुके होगे, अगर आप social media और गलत चीजों के आदी हो चुके हैं, तो आज से ठीक 5 साल बाद आपके mind और sexual health की क्या हालत हो चुकी होगी, अब आपकी life एक nightmare बन चुकी होगी, इसलिए आपको इसके बारे में सोचना बहुत जरूरी है, ताकि आप social media की इस दिखावटी दुनिया से डर सकें, और दोस्तों आप माने या ना माने, लेकिन हारने का डर, यानि इस nightmare वाली दुनिया में जाने का डर, आपको जीतने के लिए, अपने dream life अचीव करने के सबसे बड़े motivation का काम करेगा, इस वीडियो को अब तक देखने का अर्थ है, कि आप finally monk mode में जाने के लिए तयार हैं, तो आखिर कैसे इस monk mode को अपनी dream life से जोड़ा जाए, आईए सीखते हैं इस monk mode protocol के बारे में, monk mode में enter करने के लिए आपको सबसे पहले तीन ऐसी चीज़ों की list बनानी हैं, जिसे हर हाल में आपको follow करना है, फिर चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन आपका discipline आपको इन तीन कामों से पीछे नहीं हटाना चाहिए, ये तीन चीज़े हैं, meditation, exercise और healthy diet, अब ऐसा क्यों जरूरी तो ऐसा करना इसी लिए जरूरी है क्योंकि ये तीन चीज़े आपके शरीर और मन के लिए इंधन की तरह काम करेंगी, ताकि आप पूरे दिन monk mode के दौरान अपना 100% दे पाएं, दोस्तों, monk mode के शुरुआती तीन चीज़ों में आप अपनी मर्जी से कुछ भी चीज़े ज जोड़ सकते हैं, जैसे अगर आप चाहें, तो अपनी पसंदीदा बुक का एक पेज पढ़ सकते हैं, एक गलास पानी पीना एड़ कर सकते हैं, या वो कुछ भी काम जो आपकी होबी है, जिसे करना आप पसंद करते हैं, इन शुरुआती तीन चीज़ों में अपने according और भ अटा कर बहुत ही intense focus के साथ अपने द्वारा set किये गए इन चार घंटों के targets को complete कीजिए, आप इन चार घंटों के बीच बीच में 30 minutes का एक break भी schedule कर सकते हैं, ज्यादा किसी से कोई इधर उधर की बात मत कीजिए, सिर्फ अपने काम से काम रखे, पूरे दिन एक healthy protein rich diet लीज दिन में कम से कम 3 लीटर पानी जरूर पीजिए, और दिन का आखरी काम रात में सोने से पहले एक book के कुछ pages पढ़कर सोलिए, अगले दिन उठिए और फिर से start कर दीजिए एक नया दिन नई dedication के साथ, इससे आप कुछ ही time में एक ऐसे इनसान बन जाएंगे, जिसे देखकर आपके आसपास के लोग कहेंगे, तुम पहले से बहुत बदल गए हो, monk mode की सबसे जरूरी बात, जिसके बिना आपका monk mode किसी काम का नहीं, वो है अपने लक्षे को हासिल करने के लिए आपका जीना, जी हाँ, इसे ही कहते है purpose driven life, दोस्तों, monk mode का सबसे बड़ा गोल है, आप आपको एक purpose driven life देना, आज तक आप अपनी जिन्दगी में जो कुछ भी कर रहे थे, या तो वो किसी की बातों से प्रभावित होकर कर रहे थे, सोशल मीडिया से influence होकर कर रहे थे, या फिर अपनी habits और addiction की वज़ा से कर रहे थे, दोस्तों, monk mode कहता है कि आपको अपनी जिन् बूत और शक्तिशाली कारण ढूंठना है, यही आपका purpose बनेगा किसी भी काम को करने का, जब आप सोते जागते, उटते बैठते, सिर्फ और सिर्फ अपने purpose के बारे में सोचोगे, और पूरे monk mode के दोरान सिर्फ उसी एक चीज़ पर काम करोगे, तब कहीं आप जाकर इस दुनिया के 95 प्रतिशत लोगों से आगे निकल जाओगे, दोस्तों मुझे आप पर पूरा भरोसा है कि आप ये कर सकते हैं, बस देर है तो आपके खुद पर भरोसा करने की, आज ही monk mode में खुद को स्विच कीजिए और लग जाए अपने लक्षे को पाने में, पूरी काइ आपके साथ है, all the best, thanks for watching, वीडियो को लाइक करने के साथ अपनी जिन्दगी का एक नया सफर शुरू कीजिए, धन्यवाद, नमस्कार